नवश्कार कैपिटल टीवी बिहार की खास पैश्कष पाच का पंच देख रहे हैं आप मैं हुस्ट रस्टी राए आज उम बात करेंगे बिहार की पाच बड़ी खबरों की इसमें बात होगी सियासत के बदलते समिकर्णों की सरकार के काम करने के तरीकों की प्रशासन की काम्याबी और नाकामियों की और साथ में चोड़्चा करेंगे नितीश कुमार के सरकार पर उठ रहे सवालों की तो अब रुख करते हैं खबरों की तरफ पहली खबर में बात विपक्षी एकता की विपक्षी एकता पर छलका नितीश का दर्द कॉंग्रेस के जवाब का कर रहे हैं वेट अटल जी को याद कर पियम मोधी पर साधा निशाना दूसरी खबर में बात बिहार वासियों के सालों पुराने सपनों की 27 साल बाद राम नौमी पर बिहार वासियों को मिली खुशी आजाद हुए भगवान लोगों ने कहा एतिहासिक है आज का दिन तीज़ी खबर में बाद प्रिशासन की काम्याबी की हर रात शमसान में जलती चिता का सच अर्थी सजा कर पहुचते लोग फर लगाते आग मुझफर पूर पुलिस पहुची तो कुछ और ही मिला पाचवी खबर में बाद सियासत के बदलते समी करनों की आखरकार राहूल गांधी के मामले पर सियम नितीश ने तोड़ी चुपे सियम के बयान से मचा बवा राजदानी पटना में पत्रकारों से बातशीत करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार का विपक्षी एकता पर दर्द छलका है उन्होंने कहा कि 2024 के लोग सभा चुनाओ के लिए सभी बच्चे दोनों को एक जूट करना हमारा लक्ष है जो इतना ज्यादा लोग होंगे उतना ज्यादा हमारा गटबंदन मजबूर होगा एक जूट रहेंगे तो 2024 लोग सभा चुनाओ ठीक से लड़ पाएंगे लेकिन अब तक कॉंग्रस पार्टी के फैसले का इंतिजार कर रहे है नितिश कुमार ने कहा कि हम लोग दिल ली गए और दो राउंड से सभी लोगों से बातचीत किया अब चुपचाओ वेट कर रहे है नितिश कुमार ने यहां तक कहा कि अब आप तै कर लिजे कि हम लोगों के साथ मिल कर चलना है कि नहीं हम लोग वेच कर रहे हैं शेत्रिय पार्टियों की राय बन गई है पूर्णिया में सभी दलों की सभा होई थी उसमें भी हमने ये बात कह दी थी इतना है नहीं पत्रकारों से बात करती हुए नितीश कुमार ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और भारतिय जुनता पाटी पर जम कर निशान असाधा नितीश कुमार ने अटल बहारी वाज़पेई को याद करते हुए कहा कि श्रदी या अटल जी कितने महान थे कभी हिंदू मुसलिम का जगडा नहीं करते थे सबको एक तरीके से मानते थे लेकिन देखिये आज क्या हो रहा है आप सब लोग देख रहे हैं कि अटल जी को मुझ पर कितना भरूसा था कि उन्होंने तीन-तीन विभाग का मंत्री बनाया समय कितना काम हुआ लेकिन किसी काम को याद नहीं किया जाता है आज के लोग सिर्फ अपनी तारीफ करते रहते हैं पुराने काम को कभी याद नहीं करते भोजपूर जिली में आज खुशी का दिन है कोट के इस आदिश से सभी भक्तों में खुशी के लहर देखी जा रही है आरा सिविल कोट के एडीजे तीन सतिंद्र सेंग ने रहाई का आदिश जारी किया था आदिश जारी होने के बाद बढ़हरा प्रखंड के क्रिशनागड ओपी के मलखाना से अश्ट धातू से बनी भगवान हनुमान जी और संत बरबर स्वामी के प्रतिमा को बाहर निकाला गया स्पैसली के बाद पूरे शेत्र में श्रधालियों ने विदिवत पूजा अर्चुना की और भव्य शोभाय यात्रा निकाली वहां के लोगों का कहना है कि दोनों प्रतिमाओं की पुनह स्थापना गुंडी गाउं स्थत भगवान श्री रंगनात के मंदिर में की जाएगे मूर्ती विमोशन में बहार धार में क्नियास बोड के पूर्व अध्यक्ष अचार्य किशोर कुंडाल और आरा सिविल कोट के अधिवक्त आजीत कुमार दुबे सहित ग्रामिडों का वर्शों का प्रया साखरकार रंग लाया आपको बता दे के बिहार वासियों को ये खुशी करीब 29 साल का लंबे इंतजार के बात बरी है दरसल 29 साल पहले 29 माई को 1994 को बढ़ारा प्रखन अंतरगत गुडी गां उस्तत श्री रंगनात भगवान मंदिर में स्थापित अश्ट धातू के बनी भगवान हनुमान और संत बरबर स्वामी की मूर्ती को अग्याग चोरों ने चुरा लिया था तब कालीन मंदिर के पुज़ारी जनीश्वर दुएदी ने मूर्ती चोरी का आरोप लगाते हुए क्रिश्नागड ओपी थाने में अग्याग चोरों के खिलाफ प्रात्मी की दर्श कराई थी बतादी के पुलिस ने 25 माई 1996 को नगर थाना शेतर के बलूही पुर गौस गंज बधार के चूच बाग सितकुए से दोनों मूर्तियों को बरामत कर थाने ले आई थी पूरे मामले में अब फैसला हुए है बतादी कि 27 साल से मूर्तिया थाने के माल खाने में रखी हुई थी इस पूरे प्रक्रिया में जैसे ही कोट से रिहाई का आदेशाया गाउं की लोगों में खुशी की लहत दोड़ गई। पूर्ण शराब बंदी वाले बिहार में शराब बनानी की संसनी खेज रणीती का खुलासा हुआ है। मुझपरपूर में सदर थाना पुलिस गुपत सूचना पर एक शमशान में पहुची तो डंग रह गई। शमशान में चिता जला रहे लोग भागने लगे। पास जाने पर पता चला कि दूर से लोग जिसे चिता समझ रहे थे वो शराब की भटे थी। माफिया चिता की आड़ में नशे की दवात तयार कर रहे थे। मामना सदर थाना शेतर के मधोपूर सुस्ता शमशान खाट की है। पुलिस को गुपत सूचना मिले की शमशान में कुछ निश्चित लोग रोज विधिविधान के साथ लाश लेकर जाते हैं और पूरी रात वही रहते हैं। पुलिस को किसी साजिश की आशंका हुई। शराब की भट्टी से अंजान पुलिस दल बल के साथ शमशान में पहुची तो लोग भागने लगे। पास जाने पर पता चला कि शराब माफिया शमशान का उपयोग दारू भट्टी के रूप में कर रहे हैं। पुलिस ने तत्काल मौके से शराब बनाने के समानों को जब्त कर लिया। फिर से सदर्थाना पुलिस सम्शान पहुची जो भारी मातरा में छिपाई गई तयार देसी शराब और उसके समागरी बरामत की गई। सदर्थाना प्रभारिस सतेंद्र कुमार मिश्रा ने बताया कि लोगों को चक्मा देकर माफिया देशी शराब बना रहे थे मौके से दो गैस सिलेंजर चूला सिस्टम बरतन पाइप जावा घोल जब्ट किया गया पुलिस ने बताया कि किसी को शक नहीं हो इसलिए माफिया चुता की शकल में शराब बनानी की समागरी ले जाते थे और अपना धंदा चलाते थे पुलिस आसपास के गाउं में छापे मारी कर रही है गाउं के कई लोग फरार हैं उनकी तलाशी की जा रही है पुलिस ने कारुबार्यों को चनहित कर लिया है बहार के पूर्णिया में दो बच्चों के पता को दूसरी युवती से इश्क लड़ाना महंगा पड़ गया दरसल जब वो बीवी को घर में छोड़ दूसरी युवती से निकाह करने उसके घर गया तो अगले दिन ही उसकी शव वहां से मिली गले में रसी लिप्टे हुई थी और मूँ से खूर निकल रहा था गटना अमोर थाना शेतर अंतर गत रंग रहया गाउं की है लड़की के घर से युवक सहाबुल आलम की शव मिली शव मिलते ही उसके परिजनों के होश उड़ गए हाला कि मामला हत्या का लग रहा है लेकिन उसकी हत्या किसने और क्यों की इस पर जात चल रही है वहें मृतक के परिजनों नहीं कुछ लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज करवाया है इस घटा के बाद से पूरे इलाके में संसनी फैल गई है मृतक के भतीजे मुहमद शौकत ने बताया कि उसके चाचा की शादी तीन साल पहले हुई थी घर में बीवी और बच्चे रहते हैं लेकिन चाचा आशिक मिजाज थे पहली पत्नी से मन नहीं भरा तो उन्होंने पास के गाउं की दूसरी यूवती से अफेर शुरू कर दि कि जैसे ही हमें चाचा की मौत की सूचना मिली हम फौरन यूवती के घर पहुचे हमने पुलिस को इसकी जानकारी दी बायसी के SDPO आदित कुमार ने बताया कि फिलहाल हत्या का मामला दर्ज करके जाच शुरू कर दिया गया है जन लोगों के खिलाफ मृतक के परिजनों न के मामला दर्ज करवाया है वो सभी अभी फरार है उनकी तलाश यारी है जल्दे इस मामले को सुलजा लिया जाएगा बैयार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी की सांसदी जाने के मामले पर चुपी साधे रखे सलेकर राजनितिक हलकों में खूब कयास लगाए गए सियम नितिश ने खुद इस बात से परदा हटा दिया है कि वो राहूल गांधी को मानहानी केस में सजा होने और उनकी लोकसभा सदस्यता रद किये जाने के मामले पर चुप क्यों है दरसल देश की राजनिती आज कल राहूल गांधी के आस पास ढूम रही है राहूल मुद्दे पर साथ देने और नहीं देने को लेकर शुरुवात में जेडियू थोड़ी उहा पोहमी देखी पटा से लेकर दिले तक विपक्षी पार्टियों के साथ कदम ताल करते नहीं देखी इसके बाद कयास लगाए जाने लगे कि कहें नितीश कुमार कुछ और खिचडी तो नहीं पका रहे है चट महा पर्व में खरना की दिन नितीश कुमार जेडियू एमलसी और अमिच्शा के करीबी संजे मयोग के घर प्रिशाद खाने चले गए इसके बाद जेडियू और नितीश कुमार के स्टैंड के बारे में कई तरह के अनुमान लगाए चाने लगे मगर अब नितीश कुमार ने चुपी तोड़ी उन्होंने कहा कि ये सब तो कोट का मामला है और इस मामले पर मैं कभी भी कुछ भी नहीं बोलता राहुल गांदी को लेकर नितीश कुमार ने कहा कि विपक्ष के अधिक से अधिक लोगों की एकता मेरी इक्षा है हम तो इंतजार कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों की इक्षा हो जाए एक जूट हो जाएंगे थोड़ा मजबूती के साथ 2024 का लोगसभा चुनाओं लड़ेंगे आपको बता दी कि राहूल गांदी को मोधी सरनेम केस में गुजरात के सूरत की अधालत ने पिछले दिनों दो साल की सजा सुनाई इसके बाद उनकी लोगसभा की सदस्यता रद कर दी गए इस मुद्धे पर विबिन विपक्षी दलो के नेताओं ने राहूल गांदी के समर्थन में केंदर सरकार पर हमला बोला मगर सीम नितीश्ट कुमार ने चुपी साधी रही राजनितिक गलियारों में ये चर्चा का विशय बना रहा पांच के पंच में आज के लिए बस अतना ही फिर पेश होंगे कल के बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए देखते रही कैपिटल टीवी बिहार नवश्कार